हरे कृष्णा। आज हम Chaitanya Charitamrit Adilila के चौथा अध्याय अध्याय चार का समापन करेंगे। आज का श्लोक है श्लोक नंबर वन वन नहीं, two sixty three, two hundred sixty three shloka से हम आज हम पढ़ेंगे। जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद, जय द्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंदा। जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद, जय द्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंदा। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा राम रामा हरे हरे। श्लोक नंबर 263। नाना যত্ন করি আমি নারী আস্বাদিতে, সেই সুখ মাধুর্য ঘ্রাণে লোভ বাড়ে চিত্তে। রস আস্বাদিতে আমি কৈল অবতার, প্রেম রস আস্বাদিল বিবিধ প্রকার। রাগ মার্গে ভক্ত ভক্তি করে যে প্রকারে, তাহা শিখাইল লীলা আচরণ দ্বারে। এই তেন তৃষ্ণা মোর নহিল পূরণ, বিজাতীয় ভাবে নহে তাহা আস্বাদন। রাধিকার ভাবকান্তি অঙ্গীকার বিনে, সেই তিন সুখ কভু নহে আস্বাদনে। রাধা ভাব অঙ্গীকরি ধরি তার বর্ণ, তিন সুখ আস্বাদিতে হব অবতীর্ণ। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है चैतन्य चरितामृत से, जो अभी हमने पढ़ा। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जितना राधा को देखकर, राधा भक्तों में सर्वश्रेष्ठ है और भगवान भक्तों को देखकर अत्यंत प्रसन्न होते हैं, तो कृष्ण कह रहे हैं कि राधा को देखकर मैं जितना प्रसन्न होता हूँ, राधा मुझे देखकर उससे अधिक प्रसन्न होती है, अर्थात मुझसे भी ज़्यादा सुख का अनुभव करती है, मुझसे भी ज़्यादा रस का आस्वादन करती है।
तो अनेक प्रयत्नों के बाद भी मैं उतना रस का जितना राधा रानी आस्वादन कर रही है, आस्वादन करने के लिए समर्थ नहीं हो सका। किंतु जब मैं इसकी मधुरता को सूंघता हूँ तो उस सुख का आस्वादन करने की मेरी जो इच्छा है वो बहुत बढ़ जाती है। अर्थात जब भगवान देखते कि राधा रानी इतना आस्वादन कर रही है तो उस मधुरता, क्योंकि कृष्ण के अंदर वो मधुरता है जो राधा रानी आस्वादन कर रही है, तो वही मधुरता कृष्ण भी आस्वादन करना चाहते हैं अब भक्त बनके, खुद ही खुद का भक्त बनके। और कहते हैं कि पहले मैं रसों का आस्वादन करने के लिए संसार में प्रकट हुआ था और मैंने शुद्ध प्रेम के रसों का अनेक प्रकार से आस्वादन किया। मैंने भक्तों को रागानुगा प्रेम से प्रकट होने वाली भक्ति की शिक्षा दी। और हम देखेंगे चैतन्य महाप्रभु हमें ये शिक्षा भी देते हैं कि हमें भक्ति कैसे करनी चाहिए। चैतन्य महाप्रभु हमें चार सिद्धांत देते हैं। तृणादपि सुनीचेना, तृण से भी खुद को स्वयं को विनम्र बनाना है, तुच्छ मानना है। तरुरपि सहिष्णुना, वृक्ष से भी ज़्यादा अधिक सहिष्णु बनना है। वृक्ष को कोई दाल काटता है, आम तोड़ने के लिए पत्थर फेंकते हैं तो वृक्ष सहन करते हैं। तो ऐसे व्यक्ति को जीवन का सुख दुख सहन करना है। आप दुख को नहीं रोक सकते हैं। ये भौतिक संसार दुखालयम अशाश्वतम है, तो दुख तो आएगा ही, ये पहला है। दूसरा है, दुख आता है इच्छाओं की वजह से। कौन सी इच्छा है? भौतिक इच्छाओं की वजह से। और तीसरा इंपॉर्टेंट चीज है कि जिस दिन आपकी इच्छाएं समाप्त, उस दिन दुख भी समाप्त हो जाएगा। इस धरती पर रहकर ही आपके सारे दुख समाप्त हो जाएगा। आप बिल्कुल पीसफुल और ब्लिसफुल जीवन बिता सकते हैं। तो समस्त भौतिक इच्छाएं समाप्त हो जाए, अगर आप एक नॉर्मल व्यक्ति को बोलेंगे तो वो कहेगा जिस दिन डेथ होगा ना उसी दिन ऐसा हो सकता है, अदरवाइज ये इम्पॉसिबल है, इच्छाएं कभी समाप्त नहीं होती। हाँ बिल्कुल, अगर कोई भक्ति किया ही नहीं कभी तो उनको ऐसा ही लगेगा। लेकिन जिन्होंने भक्ति में कदम रख दिया है, जो भक्ति की जो यात्रा है उस पर चल पड़े हैं, तो उनको समझ में आएगा कि किस तरह धीरे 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 उनकी जो भौतिक इच्छाएं हैं वो समाप्त हो रही है और आध्यात्मिक इच्छाएं विकसित हो रही है। तो इस प्रकार से क्या होगा, आ, कोई भी व्यक्ति भक्ति में प्रगति कर सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भगवान कहते हैं मेरी ये तीन इच्छाएं पूरी नहीं हुई। कौन से तीन? कृष्ण इसमें कहते हैं এই तीन तृष्णा मोरा नहिल पूरण, विजातीय भावे नहे ताहा आस्वादन। कौन से तीन इच्छा पूर्ति नहीं हुई?
राधा की स्थिति का आस्वादन, जो राधा है ना, सर्वश्रेष्ठ कृष्ण की भक्त है, उनका जो स्थिति है उसका आस्वादन, उसको समझना। दूसरा, अपने माधुर्य को समझना, जो कृष्ण के अंदर माधुर्य है उसको समझना। तीसरा, राधा द्वारा आस्वादित आनंद का उपभोग। एक पहला है राधा रानी को समझना, राधा रानी का जो पोजीशन है। दूसरा है कृष्ण के अंदर जो मधुरता है उसको समझना। और तीसरा है राधा के द्वारा जो आस्वादित उपभोग है, जितना आनंदित राधा होती है उतना ही आनंद का आस्वादन करना। फिर इसलिए बोलते हैं भगवान, राधिकार भाव कांति अंगीकार बिने সেই তিন सुख कभु नहे आस्वादने। अगर राधिका के भाव कांति, राधिका का भाव मैं ग्रहण नहीं करूंगा, राधिका की कांति को स्वीकार नहीं करूंगा, तो ये तीन इच्छाएं भगवान होकर भी मेरी कभी भी पूरी नहीं हो सकती है। तो इतना महान स्थिति है श्रीमती राधिका का। तो भगवान ने उनकी कांति, उनका रंग जो है गोल्डन कलर सुंदर, वो ग्रहण किया चैतन्य महाप्रभु के रूप में, और उनके भाव कृष्ण के प्रति जो प्रेम भाव है उसको भी ग्रहण किया। अतएव राधा रानी की भावों को और उनके शारीरिक वर्ण को धारण करके इन ती-, तीन इच्छाओं को पूरा करने के लिए मैं अवतरित होऊंगा चैतन्य महाप्रभु के रूप में, भगवान कहते हैं। आगे 269 श्लोक है अब। सर्वभावे कैल कृष्ण एत निश्चय, हेन काले आइल जुग अवतार समय। সেই কালে শ্রী অদ্বৈত করেন আরাধনা, তাহার অহংকারে কইল কৃষ্ণে আকর্ষণ। পিতা মাতা গুরুগণ আগে অবতারী, রাধিকার ভাব বর্ণ অঙ্গীকার করি। নবদ্বীপে শচী গর্ভ শুদ্ধ দুগ্ধ সিন্ধু, তাহাতে প্রকট হইলা কৃষ্ণ পূর্ণ ইন্দু। तो यहाँ पे बताया कि इस प्रकार भगवान कृष्ण इस निर्णय पर पहुंचे कि मैं राधा रानी का भाव लेकर चैतन्य महाप्रभु के रूप में राधा रानी का ही रंग लेकर प्रकट हो जाऊंगा।
और उसी समय युगावतार का समय भी आ गया। तो उस समय अद्वैत आचार्य जो है, अद्वैत आचार्य भगवान विष्णु और सदाशिव दोनों का युगल अवतार है। तो आज जब चैतन्य महाप्रभु आते हैं उससे भी बहुत पहले वो आते हैं और वो निष्ठा से पूजा करते हैं, शालिग्राम की गंगा जल से अभिषेकम करते हैं, रोज तुलसी पत्र चढ़ाते हैं और तेज तेज पुकार से भगवान को आकृष्ट किया कि आप आइए, अब अवतरित होइए चैतन्य महाप्रभु के रूप में। तो इसलिए भगवान कृष्ण ने क्या किया, जैसे भगवान कृष्ण की लीला में भी भगवान कृष्ण सबसे पहले अपने माता पिता को भेजते हैं ना, गुरुजनों को भेजते हैं, वैसे ही सर्वप्रथम भगवान ने गुरुजनों को, माता पिता को भेजा और फिर स्वयं कृष्ण राधिका का भाव और उनका वर्ण लेकर नवद्वीप में क्षीर सागर के समान माता शची की कोख से पूर्ण चंद्रमा के समान प्रकट हुए। तो इस तरह भगवान का आविर्भाव हो जाता है। तो आगे आ, आगे बताया गया है श्री रूप गोस्वामी कृत स्तव माला के अंतर्गत द्वितीय चैतन्याष्टक का ये तृतीय श्लोक है, 275 श्लोक। अपारं कस्यापि प्रणयिजन वृन्दस्य कुतुकी रसस्तोमं हृत्वा मधुरम् उपभोक्तुं कमपि रुचं स्वामा ववृद्युतिमिह तदीयं प्रकटयन् सदैव स्वेतन्याकृतिरा तितरां न कृपयतु। भगवान कृष्ण प्रेमिकाओं के समूह में से एक श्री राधा के असीम प्रेम के अमृत रस का आस्वादन करना चाहते थे कि राधा रानी के हृदय में कृष्ण के लिए जो प्रेम है और उसी प्रेम के कारण भक्त एक्चुअली आस्वादन करते हैं भगवान का माधुर्य। तो जिन भक्त के हृदय में कृष्ण के लिए जितना अधिक प्रेम होगा उतना ही उनका आस्वादन बढ़ जाएगा। तो अतएव उन्होंने चैतन्य महाप्रभु का रूप धारण किया। उन्होंने राधा के तेजोमय गौर वर्ण से अपने श्याम वर्ण को छुपा दिया। कृष्ण का वर्ण कैसा है? श्याम वर्ण। और राधा का वर्ण है गौर वर्ण, गौरांग महाप्रभु। अब अपने श्याम वर्ण को राधा रानी की कांति से छुपा दिया और उन्होंने उस प्रेम का आस्वादन किया जिस प्रेम का आस्वादन भक्त भगवान से करते हैं।
तो इस तरह से श्री कृष्णदास, श्री रूप तथा श्री रघुनाथ के चरण कमलों में प्रार्थना करते हुए और उनकी कृपा की आकांक्षा करते हुए तथा उनके पदचिन्हों पर चलकर श्री चैतन्य चरितामृत का जो ये वर्णना हो रहा है और इस प्रकार चैतन्य चरितामृत के आदि लीला के श्री चैतन्य महाप्रभु के प्राकृत्य के गुह्य कारण शीर्षक चतुर्थ अध्याय का भक्ति वेदांत तात्पर्य पूर्ण हुआ। आज आदि लीला अध्याय चार का समापन हुआ। आप सबका हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।